अब दूस्तों आज के मेरे दिन की शुरुआद हुई है एक special invitation के साथ अब सुबस हुए एक invitation आ जाए तो कितनी जादा खुशी होती है तो यहाँ पर यह invitation मिलने बहुत ही special है क्योंकि यहाँ पर Tata Motors ने मुझे यह invitation भेजा है अपनी नई एक state of the art scrapage facility में विजिट करने के लिए यह facility बनाए गई है जैपूर के अंदर आप सब जानते है कि BS6 face to norms आ रहे है नई-ने scrapage policies आने वाली है जिसका हम कब से इंतजार करें और साथ ही ASPAL law अगर देखा जाए इमिशन भी जादा करती है एक नई गाड़ी के मुकाबले एक 15 साल पुरानी गाड़ी छे गुना जादा pollution कर रही है main goal है कि emission को कम करना है pollution को कम करना है जो natural resources है उच में जो burden है उसको कम करना है अगर गाड़ी आप scrap करेंगे तो वो recycle होगी उसके metal से नई गाड़ी बनाई जा सकती है तो अब हम सेलते हैं Tata Motors की registered vehicle scrapping facility की और और वहाँ पर जानते हैं कि किस तरीगी process हो रही है